हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आपका सेल्फ रिपेयर GURUji। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पल्सर का जो किक शाफ्ट होता है उसे कैसे आपको इंस्टॉल करना है, और अगर ये प्रॉपरली आप इंस्टॉल नहीं करेंगे तो ये जो स्प्रिंग है ये आपका बार-बार टूटेगा, और एक बार अगर स्प्रिंग टूटता है तो कंप्लीट इंजन ही आपको ओपन करना पड़ेगा, तभी जाके ये सेट होगा। तो यहाँ पे देखिए, ये जो स्प्रिंग है यहाँ पे अंदर में, ये आप देख रहे हैं। अब इसे कैसे सेट करना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला पॉइंट, यहाँ पे आपको स्प्रिंग ये दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे ये जो स्प्रिंग वाला पोर्शन है अंदर में, वो इस स्लॉट में फंसेगा यहाँ पे। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है आपके पास, या तो आप ऐसे लगाइए, ये देखिए ऐसे, ठीक है, यहाँ पे, या फिर आप ऐसे लगाइए। बट अगर ऐसे लगाएंगे तो ये कंप्लीट एक टर्न मुझे लेना पड़ेगा और ये बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा। तो इसमें क्या होगा कि स्प्रिंग टूटने का चांस रहता है, कुछ दिन काम करेगा और टूटेगा। बट सपोज यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पे, तो ये थोड़ा सा कम टर्न रहेगा और इसमें प्रॉपर टेंशन भी आ जाएगा कि ये, अ, किक को रिटर्न खींच सके। तो दो ऑप्शन है, या तो आप ऐसे कर सकते हैं या तो ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे में बहुत ज़्यादा टर्न हो जाएगा, तो हम लोग यहाँ पे ऐसे रखेंगे ये, ठीक है, और ऐसे फंसाना है इसे, और एक टर्न ऐसे घुमा करके यहाँ पे यहाँ तक लाना है इसे। ये देखिए, अगर आप यहाँ तक इसे नहीं लाएंगे यहाँ तक, तो ये इसमें टच होगा तो ये अंदर जाएगा ही नहीं। तो यहाँ तक आएगा ये, और उसके बाद यहाँ पे फंसा देना है इसे, ठीक है। ये आपका फिर से आप ध्यान देख से देखिए, ये वाला पोर्शन अगर यहाँ तक रहेगा तो ये अंदर जाएगा ही नहीं। तो कम से कम यहाँ पे ये खींचना है ये वाला पोर्शन को, और इसे अंदर इंसर्ट करना है, तभी ये जाएगा। अब ये देखिए, यहाँ पे सबसे पहले एक वाशर मैं डाल देता हूँ, ये देखिए वाशर, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा सा आपको इंजन ऑयल हल्का सा डाल देना है ताकि ये थोड़ा सा इजीली जाए। अब मैं कहाँ पे लगा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे रख रहा हूँ। ये देखिए, मैंने स्प्रिंग में इसे, अ, फंसाया इस तरह से, ये देखिए स्प्रिंग में फंस गया है, बट ये अंदर अभी नहीं जाएगा। अभी इसे हमें टर्न करना होगा, ठीक है। ये देखिए मैं इसे टर्न कर रहा हूँ, ये देखिए ये देखिए, और पीछे आपको देखते रहना है, यहाँ पे आप देखिए पीछे आपको देखते रहना है कि वो पोर्शन अभी कहाँ तक पहुँचा। तो आप देखिए ये जो पोर्शन है, ये देखिए आप ध्यान से देखेंगे, ये देखिए अभी ये जो पोर्शन है जो मैंने आपको दिखाया था ये इसके आगे निकल रहा है, ठीक है, ये यहाँ तक आ गया। अब ये अंदर प्रेस होने के लिए तैयार है। ये देखिए, ये देखिए अब ये अंदर जाने के लिए तैयार है और ये अब अपने जगह पे आ जाएगा इस तरह से। और एक बार यहाँ पे चल जाता है तो ये गियर फ्री हो जाता है और जब आप इसे ऐसे खींचेंगे तो ये इंगेज हो जाता है। ये रैचेट का कमाल है। तो इस तरह से, और ये देखिए ये वापस आपके किक को खींच रहा है, ठीक है, परफेक्ट। ये देखिए, तो आपको देख लेना है ये कैसे काम कर रहा है एग्जैक्टली। और यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ एक बार ऊपर, ये देखिए ये आपका किक को रिटर्न खींच ले रहा है। ये देखिए, तो इस तरह से आपको लगाना है, सही है ये। और यहाँ पे जब लग जाए तो यहाँ पे एक वाशर लग जाएगा इस तरह से, ये देखिए, तो ये सेटिंग हो गया। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा। प्लीज़ do like अपने दोस्तों में शेयर किए, चैनल सब्सक्राइब करो, साथ में उस बेल आइकॉन को प्रेस किए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सके। And at last thank you, thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।